आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Question is Explain the principle of Paper Chromatography ठीक है हमें principle देना है Paper Chromatography का ठीक है तो देखो जो Paper Chromatography होता है इसमें क्या होता है Chromatography Paper यूज़ करते हैं ठीक है Graphy Paper is used ठीक है क्या यूज़ करते हैं Chromatography Paper अब देखो अब बात आती है कि हम जो है Chromatography जो है मतलब ये यूज़ क्यों करते हैं तो देखो, इसमें क्या होता है, अलग-अलग pigments गो होते हैं, उंको separate करनी के लिए, पहले जो use आता था, जो flowers match प yapmışलों शर्म क्या होते हैं, उसके अलग-अलग pigments को separate करनी के लिए use करते हैं, देखो, इसमें क्या होता है, इसमें ein container है, suppose ये एक container है, ठीक है, ये हमने container बनाया है, इस container में हमने क्या लगाया है, यहाँ पर, यह हमारा prometography paper है, ठीक है, prometography paper यूज किया है, अब इसमें जो है, हमारा एक solvent जो होगा, वो भरा हुआ है, ठीक है, अब देखों, यहाँ पर यह हमारा होता है, mobile face, ठीक है, mobile face, ठीक है, और कोई भी जो हमारा pigment होता है, उसको हम यहाँ पर ऐसे point करते हैं, ठीक है, यह हमारी यहाँ पर क्या होती है, base line होती है ठीक है और इसको यहाँ पे उपर ऐसे cover कर दिया जाता है ठीक है अब यह जो हमारा solvent होता है यह क्या होता है यह हमारे इस paper के थूँ उपर के side move करता है ठीक है यहाँ पर यह क्या होगा move करता है और देखो जैसे जैसे यह हमारा move करेगा solvent वैसे वैसे जो हमने यहाँ बेस में आपर pigment का यह लगाया था मार्क यह भी हमारा क्या होगा यह भी मतलब pigment जो होगा यह भी इसके साथ-साथ उपर move करने लगेगा ठीक है थोड़ी से बात क्या होता यह जो pigment है इसके जो सबस्विक्वेंट होते या फिर जो इस pigment के कुछ भी मांदो जो components होंगे वो भी क्या होगी वो separate होने लगेंगे तो यह आपको किस तरह से separate होते हो जिखेंगे इसके बागी सारे pigments जैसे कि यह हमारा यह paper था ठीक है तो हम पर हमने इसका यह spot किया था तो यह तो हमारा यहां यह यह यहां पर है ठीक है और पिर जो हमारे pigments होंगे, वो हमें इस तरह से नज़र, यहाँ पर क्या होब, इसका मतिलब ऑलग-allag pigments को लेकर move कर रहा है, फिर अलग-alग pigments को separate कर रहा है, अब कैसे, तो principle क्या कहलाया, कि जैसे-जैसे हमारा जो solvent होता है, वो move करता है, वो अलग-अलग pigments को लेकर move करता है ठीक है, सबसे पहले जो red वाला dot था उसको लेकर move किया, तो यहाँ पर हो गया फिर next जो pigment लेकर उसने move किया वो हमारा green हो गया उसके next जो लेकर किया, तो इस तरह से हम यहाँ पर separate कर लेते, ठीक है, तो यही इसका principle है Classics to 12 से लेके, Need IIT जेही, Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज यह डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर